तो भाई अगर आप भी इंटरेस्टेड हो nothing phone one को लेकर, इसे बाई करने की सोच रहे हो, आज की वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है। Because आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इसके फर्स्ट लुक फीचर्स के बारे में, सभी चीजों के बारे में जानने वाले हैं, साथ में इस फोन की प्राइसिंग इंडिया के अंदर क्या कुछ होने वाली है। ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को ये फोन इंडिया के अंदर देखने को मिल रहा है और काफी सारे लोग इसको लेकर एक्साइटेड है। तो कहीं आपकी एक्साइटमेंट कहीं गलत तो साबित नहीं होने वाली है, वो सारी चीजें आज की इस वीडियो के अंदर जान लेंगे। उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेना। हे गाइस, मैं हूं शिवम और आप देख रहे हो tech helper Shivam YouTube channel. Video को स्टार्ट करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर देना और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी कमाल की वीडियोस हम लेकर आते रहते हैं। गाइस वीडियो को स्टार्ट करके सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे इस फोन के लुक, बिल्ड और डिजाइन को लेकर। तो भाई nothing phone one को लेकर जो सबसे अट्रैक्टिव चीज थी वो थी इस फोन की डिजाइन। और भाई इस फोन की रियली जो डिजाइन है वो कमाल की है। सबसे पहले तो आईफोन ट्वेल्व जैसा ये स्मार्टफोन हूबहू दिखता है फ्रंट से या फिर बैक से। यहाँ पर फ्रंट में बस नॉच लगा दिया गया है, वहां पर बड़ा नॉच देखने को मिलता है, वही फ्लैट एजेस यहाँ पर भी मिलते हैं, यहाँ बॉक्सी कॉर्नर्स यहाँ पर भी देखने को मिलते हैं। फोन का जो डिजाइन है यहाँ पर बैक में ना वो कमाल का है, ट्रांसपेरेंट डिजाइन के साथ मिलता है। अब ये ट्रांसपेरेंट डिजाइन क्या है, तो बैक में मैकेनिज्म देखने को मिलते हैं अंदर के, बट एक्चुअल वो मैकेनिज्म नहीं है, यहाँ पर बहुत सारी चीजें हाइड भी हैं, बट हाँ उसके ऊपर एक ग्लास की कोटिंग दे दी गई है, गोरिल्ला ग्लास कोटिंग के साथ में आता है, ग्लास बैक के साथ में आता है। और भाई सेंटर में फोन के आप देख सकते हो वायरलेस चार्जिंग वाली जगह दी गई है, मतलब यहाँ पर आप अपने ईयरबड्स को चार्ज कर सकते हो और वायरलेसली इस फोन को भी चार्ज कर सकते हो। और यहाँ पर बैक में ना nine hundred L E D notification lights दी गई हैं जो कि एक्चुअल ग्लो करने वाली हैं, जलने वाली हैं व्हाइट कलर के लाइट में। और गाइस यहाँ पर जितने भी लाइट्स दी गई है ना वो नाइन हंड्रेड लाइट्स ना अलग अलग तरीके से अलग अलग फीचर्स में जलती हैं। जैसे कि अगर आप इस फोन को चार्ज लगाते हो ना वायर्ड चार्जिंग के थ्रू, तो नीचे की ये नोटिफिकेशन लाइट जलती है। अगर आप वायरलेसली चार्ज करते हो किसी प्रोडक्ट को या फिर इस फोन को, तो यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग वाली जगह पूरी चारों तरफ से जलती है। यहाँ पर कैमरा से अगर आप रिकॉर्डिंग करते हो ना तो एक रेड कलर की लाइट दी गई है जो कि इंडिकेट करती है वीडियो रिकॉर्डिंग को, तो वो यहाँ पर बैक में ब्लिंक करती है, जो कि काफी यूनिक लगता है गाइस। इसके अलावा अगर आपका नोटिफिकेशन आता है तो ऊपर वाली ये नोटिफिकेशन लाइट जलती है, और अगर क्लिक करते हो या फिर कैमरा नोटिफिकेशन के लिए कैमरा के चारों तरफ एक ग्लोइंग लाइट दी गई है, तो यहाँ पर ये लाइट्स ना अलग अलग तरीके से जलती है, जो कि बहुत ही कमाल का है। इसके अलावा अगर आप फोन को वायर्ड चार्जर से चार्ज कर रहे हो और आपको देखना है कि बैटरी कैपेसिटी कितनी हुई है, बस फोन को आपको थोड़ा सा सेक करना है यानी हिलाना है, और आप देख सकते हो कि यहाँ पर कैपेसिटी शो करता है, लाइट इंडिकेट कर देता है कि कितना परसेंट चार्ज हुआ है, आप उसको लेवल से ही मेजर कर सकते हो। तो ये बहुत ही यूनिक फीचर आपको बैक में दे दिया गया है। नोटिफिकेशन लाइट से ना नथिंग ने बहुत ही अच्छे तरीके से खेला है। ओवरऑल जो फोन है ना बिल्ट प्रीमियम रहने वाला है। ये नोटिफिकेशन फीचर आपको काफी कमाल का देखने को मिलता है। फ्रंट की बात कर लेते हैं तो भाई साहब यहाँ पर वेजल्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, चाहे वो बॉटम की बात करें या फिर साइड की बात करें, बहुत ही पतले वेजल्स देखने को मिलते हैं और एक प्रीमियम फील कराता है डिस्प्ले। हालांकि कोई भी कर्व एजेस नहीं है, फ्लैट एजेस देखने को मिलते हैं। डिस्प्ले के बाकी फीचर्स की बात करें तो लीक्स के अकॉर्डिंग सिक्स पॉइंट फाइव inch की डिस्प्ले साइज रहने वाली है, जो कि एक बहुत ही कमाल की साइज हो जाती है। और भाई यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक OLED panel, ninety hertz refresh rate का सपोर्ट मिलेगा। ये सभी लीक्स हैं, अभी ऑफिशियल कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ ये लीक्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। फोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी बहुत ही कमाल की रहने वाली है।
लेकिन गाइस यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, ये बताना भूल गया था, तो ये भी एक अच्छी बात है। कोई भी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे भाई वन प्लस जैसा अलर्ट स्लाइडर मिलेगा क्या, वो भी नहीं मिलने वाला है। परफॉर्मेंस की बात की थी तो भाई यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला सी पी यू देखने को मिलेगा, ऐसे लीक्स बोल रहे हैं, बट यहाँ पर आपको ट्रिपल एट प्लस या फिर स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी वाला चिपसेट भी देखने को मिल सकता है लीक्स के अकॉर्डिंग। बट यहाँ पर बहुत ज्यादा चांसेस है कि स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन ही मिलेगा। D D R five RAM शायद से मिल सकती है और U F S three point one storage type तो कंफर्म है। ऑपरेटिंग सिस्टम इस फोन का यानी ओ एस इस फोन का बहुत ही कमाल का रहने वाला है, because यहाँ पर नथिंग खुद का अपना ओ एस लेकर आ रहा है। और भाई आपको बता दूं वन प्लस नथिंग सब एक ही है, तो ऑक्सीजन ओ एस जैसा आपने देखा था ना स्टार्टिंग में, कुछ उस तरीके का क्लीन इंटरफेस आपको मिलेगा, बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। और भाई नथिंग ने बोला था नथिंग इकोसिस्टम भी लेकर आ रहे हैं, तो जैसा एप्पल का इकोसिस्टम होता है ना, नथिंग अपना इकोसिस्टम क्रिएट करेगा, अलग अलग ऐप के साथ कोलेबोरेशन करके बहुत ही अच्छा पार्टनरशिप करने वाला है। तो ये भी फ्यूचर में देखने वाली बात होगी। बट ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ही क्लीन होगा, एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ में आएगा। यहाँ पर अगर सिक्योरिटी अपडेट्स की बात करें तो भाई चार साल तक आपको सिक्योरिटी अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे। और ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट की बात करें तो आपको तीन ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट मिलेंगे। एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ ये फोन आ रहा है ना, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन तक देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही कमाल की बात है गाइस अपडेट्स को लेकर भी। फोन के कैमरास की बात करें तो बैक में आप देख सकते हो दो ही कैमरा दिए गए हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बाकी ब्रांड जैसा यहाँ पर पेंटा कैमरा, क्वाड कैमरा नहीं दिखाया जा रहा है, यहाँ पर डुअल कैमरा लेंस मिलता है। अभी प्राइमरी लेंस कौन सा होगा ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं है, बट स्ट्रॉन्ग लीक्स बता रहे हैं कि fifty megapixel Sony I M X seven six six वाला सेंसर हो जाएगा। तो भाई ये अगर सेंसर होता है ना तो आउटपुट देखना होगा, पोस्ट प्रोसेसिंग देखना होगा, नथिंग कैसा कर रहा है। बाकी एट का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिल सकता है। लेकिन गाइस अगर बात करें फ्रंट को लेकर तो थर्टी टू की सेल्फी देखने को मिल सकती है। बाकी ओवरऑल जो कैमरा आउटपुट होगा वो अमेजिंग आपको देखने को मिलेगा। बैटरी और चार्जिंग की बात करें तो चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी। चार्जिंग की बात करें तो फोर्टी फाइव what के चार्जिंग का सपोर्ट कंफर्म देखने को मिलेगा, क्योंकि ये phone already three C certification पर आया था, जहां से ये चीज कंफर्म हो चुकी है। बाकी वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। फोन में three point five M M का ऑडियो नहीं, हेडफोन जैक नहीं दिया जाएगा। डुअल स्टूडियो स्पीकर सपोर्ट भी आपको नहीं देखने को मिलेगा। सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर देखने को मिलता है। हालांकि रियल लाइफ में देखना होगा स्पीकर क्वालिटी कैसी देखने को मिलती है। आपको कोई भी S D card slot option नहीं देखने को मिलेगा। तो भाई कुछ यही कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस आपको nothing phone one के साथ देखने को मिल सकता है इंडिया के अंदर। लेकिन भाई प्राइसिंग की बात करें कि इंडिया के अंदर किस प्राइस के ऊपर ये स्मार्टफोन आने वाला है, तो देखो भाई जो हमारी एक्सपेक्टेशन होती है ना उसके अकॉर्डिंग अगर चीज नहीं आती है तो हमें थोड़ा सा दुख होता है। तो यहाँ पर जो हमारी एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि भाई ये स्मार्टफोन तीस हजार के नीचे आएगा, स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन अगर मिलता है तो, या फिर अगर ट्रिपल एट प्लस मिलता है तो ये फोन थोड़ा प्रीमियम जाएगा। बट बहुत ज्यादा चांसेस है कि सेवन जेन वन के साथ में आएगा तो तीस हजार के नीचे आ जाए। बट गाइस यहाँ पर थोड़ा सा ना गेम चेंज हो सकता है और कहीं ना कहीं नथिंग जो है वो इंडिया के अंदर बन रहा है, तो ऐसा एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं कि यहाँ पर मैन्युफैक्चर इंडिया के अंदर हो रहा है तो प्राइसिंग काफी ज्यादा एग्रेसिव रहे, तीस हजार के नीचे हो। बट गाइस लीक्स के अकॉर्डिंग ये फोन ना थोड़ा सा ज्यादा प्राइस के ऊपर भी आ सकता है। That means कि पैंतीस से चालीस हजार के करीब भी जा सकता है, या फिर चालीस हजार के करीब होता है ना तो थोड़ा सा प्राइस ज्यादा लग सकता है। बट गाइस अभी ना आप बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट मत करो, ऑफिशियल प्राइस का आप जरूर वेट कर लेना, लेकिन उससे पहले अगर प्राइस लीक होती है चैनल पर मिल जाएगा तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि ऐसे वीडियोस आपसे मिस ना हो। मिलते हैं एक और कमाल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिए।